Hello foodies, welcome to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं sindhi dal pakwan. जैसे पंजाबियों के छोले भटूरे और साउथ का इडली डोसा, वैसे ही होता है सिंधियों का दाल पकवान। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनता है। तो आइए दाल पकवान की रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। दाल पकवान बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप चने की दाल, जिसे मैंने दो घंटे अच्छे से धो के पानी में भिगा के रखा था, उसे प्रेशर कुकर में डाल दिया। अब इस दाल में मैं यहाँ पे वन एंड हाफ कप पानी डाल रही हूँ। पानी डालने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी आधा छोटा चम्मच हल्दी और नमक स्वाद अनुसार। अब इसे हम चार विजिल दिला देंगे। तो आइए पकवान की तैयारी कर लेते हैं। तो पकवान बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप मैदा लिया और क्वार्टर टीस्पून अजवाइन, जिसे मैंने इस तरीके से हाथ से मसल के इसमें डाल दिया। अब मैं इसमें डालूंगी नमक स्वाद अनुसार और दो टेबलस्पून सूजी। सूजी से पकवान बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। अब मैंने इसमें दो टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है। आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करके मैं जो है इसका डो तैयार कर लूँगी। तो इस डो को तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप पानी लिया है। दो कप मैदे में लगभग लगभग पौन कप पानी जो है लग जाता है। तो अब इसका जो है हम थोड़ा सा सेमी सॉफ्ट सा डो बना के तैयार कर लेंगे। इस पकवान के आटे को हम गूंथने के बाद इसे कम से कम 15 से 20 मिनट तक ढक के रखेंगे। उससे पकवान बहुत ही अच्छे बनते हैं। और अगर आपके घर में कोई फंक्शन है तो आप चाहें तो इस पकवान को दो चार दिन पहले भी तल के रख सकते हैं। ये पकवान काफ़ी दिनों तक चलते हैं, ख़राब बिल्कुल नहीं होते और आप इसे ईजीली एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। तो अब ये आटा जो है मैंने देखिए तैयार करके रख लिया है। इसे ढक के मैं जो है इसे पंद्रह मिनट तक रेस्ट करने के लिए इसे रख दूंगी। तो अब पंद्रह मिनट के बाद ये आटा देखिए अच्छा सा सेट हो चुका है। अब इसकी जो है हम छोटी-छोटी लोइयाँ कट करके तैयार कर लेंगे। देखिए इस साइज़ की। अब इन लोइयों को भी आप क्या करिए ना, ढक के जो है रख दीजिए। जब तक हम पकवान बेलेंगे तब तक जो है ना लोइयाँ ताकि सूखे ना। तो मैंने इसे क्या है सारी लोइयाँ बना के इसे अगेन ढक के साइड करके रख लिया है। तो अब हम इसके जो है पकवान बेल लेंगे। तो पकवान बेलने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सूखा मैदा लिया है और थोड़ा सा सूखा मैदा लगा के हम जो है इसकी पतली पतली सी रोटियों के जैसे बेल लेंगे।
देखिए इस तरीके साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा रखिए। मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के पकवान जो है बना के तैयार किए हैं। इस पकवान की मैं आपको थिकनेस दिखाती हूँ। देखिए आपको इतना पतला बेलना है इसे। अब हम क्या करेंगे ना, जो फ्रूट का फॉक होता है उससे इसमें जो है होल्स करेंगे ताकि तलते समय ये पकवान जो है पूड़ी की तरह फूले ना। तो इस तरीके से आप, अगर आपके पास फॉक नहीं है तो आप चाकू से भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसमें छोटे-छोटे होल्स कर दीजिए। देखिए इस तरीके से एक और पकवान मैं आपको बेल के यहाँ पे दिखाती हूँ। तो देखिए एक और पकवान हमने यहाँ पे बेल लिया। अब इसे जो है मैं आपको चाकू से इसमें होल्स करके दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से जो है ना आप इसमें ये ज़रूर से करिए, उससे क्या होगा ना पकवान पापड़ी के जैसे बहुत ही अच्छे बेलेंगे। तो अब हम इसे तेल में तल रहे हैं। तो मैं इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही तल रही हूँ, इसे लो फ्लेम पे बिल्कुल नहीं तलना है। लो फ्लेम पे क्या होता है ना, ये सारे पकवान आपका जो ऑयल ऑब्जर्व कर लेंगे और वो ऑयली ऑयली से हो जाएंगे। तो हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही तल के तैयार कर लेंगे। ये पकवान थोड़े से डार्कर साइड पे होते हैं, थोड़े से डार्क होते हैं, सुनहरे से हम तल के निकालते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ एक पकवान का कलर। देखिए ऑलमोस्ट ये कलर होता है। मैं आपको एक और पकवान यहाँ पे तल के दिखाती हूँ। तो ये पकवान जब हम तलते हैं ना तो थोड़े से लाल साइड पे ही बन के तैयार होते हैं और वही जो है ना क्रिस्पी और अच्छे होते हैं, खाने में टेस्टी लगते हैं। तो इस तरीके से मैंने सारे पकवान जो है यहाँ पे तल के तैयार कर लिया। अब हम चलते हैं दाल को तड़का देने के लिए। तो दाल को चेक कर लेते हैं कि दाल हमारी यहाँ पे गली है कि नहीं। तो देखिए दाल जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हम इसे तड़का लगा लेंगे। तो तड़का के लिए मैंने यहाँ पे तड़का पैन लिया और उसमें दो टेबलस्पून तेल डाल दिया। जैसे ही तेल गर्म होता है मैं इसमें डालूंगी एक छोटा चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग, बारीक कटी हुई अदरक या कद्दूकस करके भी आप डाल सकते हैं, दो हरी मिर्च मैंने यहाँ पे डाली। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे हम थर्टी टू फोर्टी सेकेंड के लिए। और उसके बाद मैंने इसमें डाला आधा छोटा चम्मच Amchur Powder, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। इन सभी मसालों को आप स्लो फ्लेम पे अच्छे से 10 सेकंड के लिए, बस ज़्यादा नहीं, अदरवाइज़ ये जल जाएंगे। 10 सेकंड भून के मैंने जो है इसमें दाल डाल दी। अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाला। तो तैयार है हमारी dal pakwan की दाल। इसे अच्छे से एक उबाल आने तक आप पका लीजिए।
तो अब इसमें अच्छा खासा उबाल आ चुका है, तो आइए इसे जो है सर्व कर लेते हैं। इसे सर्व करने का भी अपना ही एक अंदाज़ होता है। तो इसे मैंने सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया। इसकी थिकनेस आप देखिए, इसकी थिकनेस ऑलमोस्ट इतनी ही होनी चाहिए, ज़्यादा पतली दाल ये अच्छी नहीं लगती। तो अब इसके ऊपर मैं डालूंगी थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, बहुत ही अच्छा लगता है, ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर दें। और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ टमाटर, मीठी इमली की चटनी, और अब मैं इसमें डालूंगी हरी चटनी और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और कुछ हरे मिर्च। बहुत ही टेस्टी लगती है ये दाल। अब हम इसके लिए बनाएंगे एक स्पेशल चटनी। तो इस चटनी के लिए मैंने यहाँ पे इमली का पानी लिया है। इमली को मैंने भिगा के रखा हुआ था और उसे छान लिया। अब मैंने इसमें डाला बारीक कटा प्याज और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़े से बारीक कटे टमाटर और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे लिया है जीरा का पाउडर, भुना हुआ जीरा का पाउडर। थोड़ा सा मैं इसमें डालूंगी काला नमक और थोड़ा सा इसमें जाएगा लाल मिर्च का पाउडर। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। ये चटनी दाल पकवान के साथ बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगती है। तो तैयार है हमारा दाल पकवान। अब इस दाल पकवान को भी खाने का अपना स्टाइल होता है। मैं आपको यहाँ पे एक पकवान बताती हूँ कैसे हम खाते हैं। देखिए इसका साउंड कितना क्रिस्पी है। इस तरीके से आप इसे ब्रेक कर लीजिए एक पकवान को। अब इसके ऊपर जो है हम डालेंगे ये दाल जो कि हमने तैयार करके रखी है। और अब इसके ऊपर जो हमने इमली की चटनी बनाई है प्याज वगैरह डाल के, वो डालेंगे। और अब इसके ऊपर जाएगी थोड़ी सी हरी चटनी। बहुत ही सुपर डिलीशियस लगता है ये दाल पकवान। फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी ये रेसिपी और बताइएगा आपको कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.